इस भट्टी को गर्म करने के लिए बहुत लकड़ी चाहिए। किसान तकेमोरा मुजूरा होना हर साल चार टन तंबाकू तैयार करने के लिए साठ ट्रक लकड़ी जलाते हैं। Zimbabwe में उनकी तरह तंबाकू की खेती करने वाले एक लाख से ज्यादा छोटे किसान हैं।
Ndane makore anokwana 7 years ndichirima fodya.
मैं करीब सात साल से तंबाकू की खेती कर रहा हूँ और इसने मेरी जिंदगी पूरी तरह बदल दी है।
Zvakandishandura muupenyu hwangu ndandisina kukwanisa kana kutenga kana mombe kana ikezvino ndakutomhanyawo nemotikari.
इसकी बदौलत मैंने अपने मवेशी और कार खरीद ली। हालांकि तंबाकू की खेती का एक नतीजा ये है कि अब जलाने वाली लकड़ी का इंतजाम करना एक चुनौती बन गया है।
Matambudziko atiri kusangana nawo mukurima fodya ndeekuti huni ndodzimwe dzakutinetsa kunetsa kuti tirime fodya.
साल 2020 में Zimbabwe ने तंबाकू की खेती से करीब 78 करोड़ डॉलर का राजस्व कमाया, लेकिन इसकी भारी कीमत जंगलों ने चुकाई। Zimbabwe अकेले तंबाकू उत्पादन के लिए हर साल करीब साठ हजार हेक्टेयर के जंगल खो देता है। लेकिन इंडस्ट्रियल हेम्प यानी औद्योगिक गांजे से जंगल की कटाई पर रोक लगने की उम्मीद है। जोरो दजाई मारोवीकी ने बतौर डेंटिस्ट अपना काम छोड़ दिया। अब वो देश के किसानों को गांजे की खेती के लिए तैयार करती हैं।
An acre or hectare of trees absorbs four times less of carbon dioxide compared to industrial hemp.
एक एकड़ या एक हेक्टेयर में लगे पेड़ इंडस्ट्रियल हेम्प की तुलना में चार गुना कम कार्बन डाइऑक्साइड अवशोषित करते हैं।
And we know that industrial hemp grows much faster than uh, trees.
और हम जानते हैं कि इंडस्ट्रियल हेम्प पेड़ों से ज़्यादा तेज़ी से बढ़ता है।
That means our hemp forests can do much more in a shorter space of time in helping us absorb, soil remediate, and uh, lock away carbon.
यानी गांजे के जंगल हमें कम वक्त में ज़्यादा फ़ायदा दे सकते हैं, मिट्टी सही कर सकते हैं और कार्बन सोख सकते हैं।
गांजे की फसल पर तापमान बढ़ने का भी ज्यादा असर नहीं होता। इसकी देखभाल करना भी आसान है, लेकिन तंबाकू की तरह आप इसे फूंक नहीं सकते। Zimbabwe में गांजे की खेती अभी अपने शुरुआती दौर में है। तीका येती गनीसी इस कारोबार के अगुआ हैं। गांजे के उनके 2000 पौधे कॉस्मेटिक इंडस्ट्री के लिए हैं। उन्होंने ये पौधे अपने ग्रीन हाउस में उगाए हैं और इनकी फसल एशिया और यूरोप के ग्राहकों को जाती है।
The hemp uh, you use from the seed, from the leaves, from the stalk, and the roots also.
गांजे के पौधे में आप बीज, पत्तियों, शाखों और जड़ों का इस्तेमाल भी कर सकते हैं।
So you don't throw away any, anything out of it. The tobacco, they use so many chemicals, and also they use uh, the, pro the cost of producing tobacco uh, uh, is, is actually higher than the cost of producing uh, hemp.
यानी आप कुछ भी फेंकते नहीं हैं। तंबाकू में बहुत सारे रसायन इस्तेमाल किए जाते हैं और गांजे की तुलना में तंबाकू के उत्पादन की लागत भी ज्यादा है। तो अगर हमने इसे अच्छी तरह बढ़ावा दिया तो अगले पाँच से दस सालों में गांजा तंबाकू को पछाड़ देगा।
So it's going to overtake tobacco in the next five to 10 years if we promote it well.
2019 में वैश्विक स्तर पर इंडस्ट्रियल हेम्प का कारोबार पाँच अरब डॉलर का था और मांग लगातार बढ़ रही है। गांजे के फाइबर का इस्तेमाल निर्माण उद्योग, ऑटो उद्योग और फैशन के सामान बनाने में होता है। वहीं बीज खाने पीने की चीजें बनाने में काम आते हैं।
तो किसानों के नज़रिए से गांजे की खेती में खूब संभावनाएं हैं, लेकिन Zimbabwe में गांजा उगाने के लिए लाइसेंस खरीदना पड़ता है और हर कोई इसे खरीद नहीं सकता। जोरो दजाई ने कुछ किसानों को जमा किया है ताकि उन्हें गांजे की खेती के फायदे समझाए जा सकें।
Right now with tobacco, we made see mapellets made paper.
तकेमोरे भी यही हैं।
Mapellets atiri kutaura hemp ine bio.
Neclimate yedu iyi tiri kutarisira kuti dai tawana something chekuti tichinje chimwe chirimwa chokurima pane fodya yedu iyi.
मौसम का मिजाज बदल रहा है और यही वजह है कि अब मैं तंबाकू की अपनी खेती में और फसलें भी शामिल करना चाहता हूँ।
Taiwana chimwe chirimwa chiri nani chinoenderanawo neclimate iri kuuya semachinjiro akungoita weather.
अगर हमारी सरकार आगे बढ़कर गांजे जैसी फसल उगाने में हम किसानों की मदद करे, तभी हम किसानों को इस खेती में सफलता हाथ लगेगी।
Dai hurumende yedu yabvumawo kuti tipinde mune zvimwe zvirongwa izvozvo kuti tirime fodya iyoyo isiri mbanje yekuti inogona kugadzira mapepa.
जोरो दजाई Zimbabwe के दूसरे सबसे बड़े शहर बुलावायो में आयोजित इस ट्रेड फेयर में आई हैं।
This one you can make food like these seeds you are seeing here.
यहाँ वो नए ग्राहकों के साथ-साथ ऐसे किसान भी खोज रही हैं जो गांजे की खेती में हाथ आजमाएं।
Cookies, you can go and taste when you're done. You can go there. The first export was definitely three tons of hemp flour into Switzerland, but we are seeing the numbers increasing.
पहला निर्यात गांजे के तीन टन आटे का स्विट्जरलैंड में किया गया था, लेकिन हम मांग बढ़ती देख रहे हैं।
I think maybe to date, in total, we are almost getting to 20 tons.
आज तक हम करीब 20 टन के ऑर्डर ले चुके हैं।
और ये सारी फसल निर्यात होनी है, क्योंकि Zimbabwe में गांजे की प्रोसेसिंग वाली कोई प्रोफेशनल इंडस्ट्री नहीं है। बस कुछ लोग शौकिया तौर पर हेम्प फाइबर के साथ हाथ से कागज बनाते हैं। अगर गांजे के बूते देश के जंगल बचाने हैं तो इतना काफी नहीं है।